तो हाई गाईज आप सभीका स्वागित करता हूँ टॉप क्लास गेमिक एक नए वीडियो में तो गाईज यहाँ पर आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर सबसे जादा पुराना बंडल यहाँ पर अभी क्रिमिनल बंडल को माना जाता है और एक साकूर सब्सक्राइब करने वाले हैं कुर्मिन नए करने आणे इंडिया में क्यों नहीं आएगी बताओंगा और क्यूं आसकते यह ओकत्येओं वह इस वीडियो में बताने वाला हूं तो बस वीडियो को देखना है लाक्ष तक वीडियो को स्किप मत करना जो भी आपको इंफर्मेशन दूगा पूरा कनफर्म दूगा फालतों का चीज़ आपको नहीं बताने वाला हूं तो गाइस वीडियो को सुरू करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कोई भी दोस्त नहीं होंगे मारे चालब पर तो यार फिली चानल को सब्सक्राइब जरूर कर दे और बगल ओले ओन लोडिकेशन पर सेट जरूर कर दे ताकि हमारे वीडियो का नोडिकेशन आप सभी तक पहुंच जाए सबसे पहले बात कर लेता है यहाँ पर साकूरा बंडल तो साकूरा बंडल वो इलाइट पास सेकंड इलाइट पास का बंडल साकूरा बंडल बोला जाता है जो कि आप लोग जानते हो मतलो इलाइट पास का बंडल दोवारा रिटर्न कभी भी किसी ये स्टोर में नहीं आता और आएगा भी नहीं साकूरा बंडल का तो सपने ही सोड़ छोड़ दना कि साकूरा बंडल कभी आने वाला है इंडिया में क्या पूरे देश में मतलो जहां जहां फ्री फायर खेला जाता है वहाँ पर साकूरा बंडल को नहीं वापस लाए जाएगा और क्रिमिनल बंडल लाने का ये क्रिजन मैं यहाँ पर बताता हूं गाइज क्योंकि यहार गरीना फ्री फायर है वह धीरे धीरे पूराने चीज़ों को यहाँ पर मतलो दुवारा से ला रही है कमबैक के नाम से बोलकर जैसे कि हाली फिलाल में कोई मतलो लेजेंडरी बंडल लाया था जो की मतलो बोडी पर से एफेक्ट बगर निकर रहा था ऐसे ऐसे करके मतलो जो फ्री फायर है वह धीरे धीरे पूराने बंडल को वापस ला रही है और गाइज यहाँ पर बात कर ले ग्रीन क्रिमिनल बंड गाता हूँ जैसे कि आप सब देख पा रहे हुए जो रेड क्रिमिनल बंडल है वह पहले इसटोर में मतलो रखा गया था जैसे कि पहले आप देख सकते हो यहाँ पर अस्टार टोकन मतवा स्टार टोकन मिल कैसे रहा था वो चीज़ बताता हूं स्टार टोकन से आप यहाँ पर क्रीन क्रिमनल बंडल को ले सकते थे बिल्कुल फ्री में जो कि यार यह पहले फ्री मिल रहा था बट इंडिया में अब आईगी तो इसकी कीमत काफी जादा आपको चुकानी पड़ेगी यह जो स्टार वाला टोकन है यह मैच खेलने के बाद मिलता था बट इतना भी आसान नहीं था इस स्टार को टोकन को कलेक्ट करना जहां तक हमें पता है इस स्टार को भी मतलों किसी बंदे ने जल्दी कलेक्ट नहीं कर पाया थो जो ज़्यादा गेम खेलते थे जो गेम के नसेड़ी है वो फाइनली इस बंदल को ले लिया था और अभी फाइनली वो यूज कर रहे हैं तो गाईज यह पहले तो फ्री में बंदल मिली थी बट यहाँ पर बात कर ले आगे कैसे आएगी तो गाईज यह फाइनली मैं बता दूई है स्टोर में आपको दे क्रिमिनल आ सकती है जो कि कोई वेव इवेंट में डाल दिया जाएगा आएगा तो कोई एक या दो आएगा बट यहाँ पर चारो का बात कर ले तो चारो कम चांसे कि आपको इंडिया में देखने को मिलने वाली है और कब तक आई कि वो चीज मैं बताता हूं सबसे पहले मै बता दू यह चीज आने में आप अभी काफी ज्यादा टाइम लगने वाली है अभी दोजारी किस चल रहा है तो एक साल के बाद आपको यह फाइनली हो सकता है क्योंकि गरी ना धीरे धीरे मतलो पुरानी चीजों को ला रही है तो हो सकता है 6-8 मंत बाद आपको कंफर्म है कि आपको क्रिमिनल बंडल हो सकता है आपके वेव इविंट में कोई वेव इविंट में रैंडम डाल लिया जाए जिसमें आपको अच्छे खासे डाइमंड चुकाने पड़ेंगे यह बहुत बोल दे तो यार दस जार डाइमंड भी ले सकता है बड़ जिसको सौक है कुछ जितना information मिला था मैंने कुछ आप सभी को बता दिया जो news मेरे को मिला वो चीज मैंने बता दिया आठ से एक साल के बाद को हो सकता है यह बंडल आपको देखने को मिल जाए तो यार वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद तो गाइस ऐसे information देखना चाहते हो क्योंक कैसे मिलना वाली यह जीज मैं आपको बता दिया हूँ तो गाइस वीडियो को दखने धन्यवाद तो मिलता है शाइक लिए वीडियो साथ तब तक लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे रिच्वार लेड़ रूद बादर तो ठैक्स पर वाचिंग लव यू गाईज सुनो अगर मुझसे मिलना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट करो कि अगला बीडिक किस पर वाना